बिस्विल्ला रह्माने रहें, बड़ी हैरत होती है उसोर, जब हम देखते हैं कि बहुत प्यार करने वाले जो रिष्टे हैं, उनके आखों में फूम उतर आता है, उनके हाथों में हत्यार वा जाते हैं, और वो बेरहमी से अपनी प्यारों को कपिल कर देता है। हमारे एक देगे ये पिछले चंद दिनों में ऐसे वाक्यात होता हैं, और ये वाक्यात को देखते पढ़ते हुए दिल कांप जाता है, कि हमारा समाज क्या बन गया है, इस समाज के अंदर रहम नाम की चीज नहीं रही, बर्दाश नाम की कोई चीज नहीं, और हम अपने जारों को किस धर्दी से कतल कर, वाक्या हुआ कुछ दिल पहले हैदराबाद में, एक खातूम छुट-छटे तीन-चार बच्चे उसके जवान, उसको उसके खामन ने कतल कर दिया, और कतल किया उसके बच्चों के साउट, चार साल के, छे साल के, पाँच साल के बच्चे ज उनका बाप शराब पेंके उनकी माँ को गतल कर रहा बताएए उन बच्चियों की जिहनी सिहत पुर जिद्गी के लिए क्या होगा इस गतल के जब तहकी के लिए तफ्तीश के लिए तो पता चला के वही मामला मुदालबा पैसे लाने के कुछ अपनी जो बदामनी है उसको छुपाने की कोशिश इस हाथ तक टार्चर भी किया गया खातून को जहनी तोर पे कि जो कातल है जो उनका शौह का वो बुक्तिव खातियों के साथ अपनी तस्वेरे बना के अपनी बेड़ों को बेटा ता वाच्चाप करता था कि इसे तकलीफ हो टार्चर ये है एक सोच और आखर मेरे रह्माना किसम का तशद्द कर तो तस्वेरे बेखी होगी आपने सोशल मेडिया पर गर्दिश कर देगी उस खातून के चेहरे पर इस तरह जखमों के दिशान आखर उस खातून को कबल कर दिया खातून ने कि मेरे साथ मेरा शोहर इस तरह का सुनूप करता है और माबाब ने क्या कहा वही जो मश्रिक में माबाब अपनी बेटियों को कहते है कि बेटी हमने आपको ब्या दिया अब आपको बाद से जनादा उठना चाहिए तो बेटी का जनादा उठ गया है फिर हमने अब आलिया वाक्या देखा इसलामबाद इसलामबाद में रहरे दोनों कामदान टाक्वार बासर है सुन। समाज में उनकी कुछ अजादियां हैं जो मिडल क्लास और लोड मिडल क्लास इंजाए नहीं करती वो अजादियां उनके बच्चे जिस तरह से मिलते हैं बगैर शरी एक कामदान बीए समाज में इजज़त और इहतराम रखने वाले कामदान से जो लरका है उसका भी ऐसी लर्सियत ही है वो कब से रहने साथ कितने देन से साथ थे इस बार में कुछ नहीं कहा जा सकता दिका लेकिन यह है कि उस कामदान ने अपने कतल से थोड़ी दे पहले अपन हुदे क्या कहा कि बाबा हम सुना शहर जा रहे नहार का दिकार एज से एक दिन बहले की बाद कि हम नहार जा रहे हैं अब बाप का यह फर्स बनता था कि पूर्टा कि बैटी आप किसके साथ जा रही है क्यों जा रही है इज से पहले यह तो घरवलों के साथ मनाई है तो हम उन्हें कई जगा पे अपनी जिम्मेदार्यों से सर्फ नजर किया। अपनी जिम्मेदार्यों समझा नहीं उलाओत को। हम अपने समाज की अब तक मुझ से वाकफ नहीं है। तो क्या हुआ उस बेटी को उसके दोस्त ने पहले इत्शद्द किया। कतल किया और कतल के बाद उसका सर्फ धर से अलग कर दें। तसवर कीजिए कि वो सफाकिय की किस दरजे पर था उसके अंदर वैश्चत किस दरजे पर किस सदा पर होगी। कि उसने एक अपनी साबब दोस्त को कतल किया और उसकी गरदन उतार दें। अब ये वाक्या तहकीकियती इदारों, तफ्तिशी इजन्सियों और पुलिस के मादायन चल रहा है। दो रुखामदान इस पे अपना अपना जोर लगा रहे हैं सुमाजी। वो इजन्सियों के तफ्तिशी इदारों के भी हाथ में रोड़ेंगे। और अपनी बात सच साबित करने के लिए जूट का भी सहारा लेंगे, कहानियां भी बनाई जाएंगे। लेकि असल कहानी ये है कि एक जवान साथ खातून कतल होगी बेरेंगे। अब इस कतल का किसी पे तो जुम्यदारी बनती है। इस इनके खानदा, ये समाज, रियास्त कौन जुम्यदार है। ये क्यों कतल हो रहे हैं बेटियां। क्या हम उनकी तरभियत नहीं कर पा रहे। हम उने बता नहीं पा रहे कि हमारी अकदार क्या है। और सिर्फ बेटियां ही क्यों। वो जो कतल करने वाले बेटे हैं। उनकी तरभियत माय क्यों नहीं करते। बाब क्यों नहीं करते। हमने अपनी जनरेशन को छोड़ दिया है कि वो घर से बाहर जाने और जो मर्जी सीख की आदे हैं जो मर्जी बन के आदे हैं वो बाहर से डाकु मन के आ रहा है वो कातल बन के आ रहा है वो और नशा इस्तमान करने वाला बन के आ रहा है वो ब्लैक मेलर बनके आ रहा है वो क्या बनके आ रहा है हमें पता ही नी चलता हम ने अपने जिन्दगी एतनी मस्रूफ कर ली कि इस मस्रूफें में हम अपने बच्चों की जो शकल सुर्थ बन रही है उससे वाकवी नहीं रहते और पिर सामेहाथ जन्म देते तो ये बेरहमी और पहलेगी क्या मजईर इस पर कुछ कह जासे मेना ख्याल है यह काओ आप भी कुछ कहने से पहले इस पर सूचिए कि आप इस पर क्या कर सकते और जो आप कर सकते ममूली साथ काओ ममूली से कुछ लफस हो कोई एक क्दम हो किसी का हाथ पकरना किसी से तावन करना जरूर कीजिए ये सुसाइटी एक मौज़ब सुसाइटी बनी चाहिए हमारी कंट्रिबुशन के साथ अगर ऐसा हो सकता है तो हमें देर भी करनी चाहिए बहुत शुक्रिया जाते होएं याद दहाने के सब्सक्रिप्शन का बटन जुरूर प्रैस करते हुए बहुत शुक्रिया